जीवन का हर रुख्षण निर्णे का शण होता है प्रतेक पद पर दूसरे पद के विशे में कोई निर्णे करना ही पड़ता है और निर्णे निर्णे अपना प्रभाव छोड़ जाता है आज किये गए निर्णे भविश्य में सुख अत्वा दुख निर्मित करते हैं ना केवल अपने लिए अपने परिवार के लिए आने वाली पीडियों के लिए जब कोई दुविधा सामने आती है तो मन व्याकुल हो जाता है अनुश्चय से भर जाता है निर्णे का वोक्षण युद बन जाता है और मन बन जाता है युद भूमी अधिक्ता निर्णे हम दुविधा का उपाय करने के लिए ने केवल मन को चांद करने के लिए लेते हैं पर क्या कोई दौडते हुए भोजन कर सकता है नहीं तो क्या युद से जूचता हुआ मन कोई योग्ये निर्णे ले पाएगा वास्तव में शांत मन से जब कोई निर्णे करता है तो अपने लिए सुखद भविष्ये बनाता है किन्तु अपने मन को शांत करने के लिए जब कोई निर्णे करता है तो वो विक्ती भविष्ये में अपने लिए काटो भरा व्रिक्ष लगाता स्वाइम विचार कीजिएगा निर्ने के एक्षण्ड में हम सदा है किसी अन्य के सुझाव, तूचना, मंत्रना या परामर्ष को आधार बनाते हैं और हमारे भविष्य का आधार हमारे आज दिये गए निर्ने के उपर होता है तो क्या हमारा भविष्य किसी अन्य के परामर्ष, किसी अन्य के सुझाव का फल है क्या हमारा संपूर्ण जीवन किसी अन्य की बुद्धी का परिणाम क्या हमने कभी विचार किया है कब का अनुभव है कि भिन भिन लोग एक ही स्थिती में भिन भिन परा मश देते हैं मंदिर में खड़ा भग कहता है कि दान करना चाहिए और चोर कहता है यदी अफसर मिले तो इस मूर्ती के शृंगार चुरां से भरा रिदय फर्म में सुझाव देता है और अधर्म से भरा रिदय अधर्म का परामर्श देता है धर्मे सुझाव का स्विकार ही मनुष्य को सुख की और ले जाता है किन्तु ऐसे परामर्ष्व का स्विकार करना तभी संभव होता है जब रुदे में धर्म अर्थात किसी का सुझाव अत्वा परामर्ष्व स्विकार करने से पूर स्वायम अपने हुर्दे में धर्म को साफित करना क्या आवर्शक नहीं स्वायम विचार कीजिए भविष्चे के अधार पर सब आज का निर्णे लेना चाहते हैं भविष्चे में सुख मिले भविष्चे सुरक्षे थो ऐसे निर्णे आज लेने का प्रेत्न रहता है सबका आप अपने जीवन को देखिए क्या आपके अधिकतर निर्णे के पीछे भविष्चे का विचार नहीं होता और हो भी क्यों ना अपने जीवन को सरल और सुख में बनाने का प्रेत्न करने का अधिकार सबका है पर भविश्य तो कोई नहीं जानता केवल कल्पना ही की जा सकती है तो जीवन के सारे महत्वपून निर्णे कल्पनाओं के आधार पर ही करते हैं हम क्या निर्णे करने का कोई तीसरा मार्ग हो सकता है विचार कीजे सारे सुखों का आधार धर्म है और वो धर्म मनुष्य के रदे में बसता है तो प्रतेक निर्णे से पूर्व स्वयम अपने रदे से ये प्रश्न वश्य पूछ लेना कि ये निर्णे स्वार्थ से जन्मा है या धर्म से क्या इतना परियाप्त नहीं भविश्य के बदले धर्म का विचार करने से क्या भविश्य अधिक सुख पूर्ण नहीं होगा स्वयम विचार कीजिए